मंसा गाव में एक लोहार रामगोपाल रहता था, उसका एक भरा पूरा परिवार था, जिसका लालन पालन करने के लिए उसे कई बार दिन रात काम करना पड़ता था, रोज की तरह आज भी काम पर जाने से पहले रामगोपाल ने अपना खाने का डिबबा बांधने के लिए पतनी जब दिब्बा लेकर आई तो रामगोपाल ने कहा, मुझे आज आने में देर हो जाएगी, शायद मैं रात को ही आऊं। इतना कहकर रामगोपाल अपने काम पर निकल गया, काम पर जाने का रास्ता एक जंगल से होकर गुजरता था, वहाँ जैसे ही रामगोपाल पहुचा उसे कुछ आवाज सुनाई दी, जैसे ही रामगोपाल कुछ पास गया, तो उसने देखा कि एक साधू भगवान का मंत्र ज मैं भूखा हूँ, मुझे अपने खाने के दिब्बे से कुछ खिला दो। बाबा से अपना नाम सुनकर रामगोपाल हैरान था, लेकिन उसने कोई सवाल नहीं किया और सीधा अपना खाने का डिब्बा निकाल कर उन्हें दे दिया। देखते ही देखते बाबा ने रामगोपाल का सारा खाना खा लिया। उसके बाद उस साधू ने कहा बेटा मैं तो सारा खाना खा गया, अब तुम क्या खाऊगे। साधू ने जवाब देते हुए कहा बेटा यह मामूली हथोडा नहीं है ये जादूई हथोडा है जो मेरे गुरु ने मुझे दिया था और अब मैं तुझे दे रहा हूँ क्योंकि तुम्हारा दिल साफ है इसका इस्तिमाल अच्छे कामों के लिए ही करना और किसी दूसरे के हाथ में इसे कभी मत देना इतना कहकर वह बाबा वहां से अद्रिश्य हो गए रामगोपाल अपने हाथों में हथोडा लेकर बाजार काम करने के लिए चला गया औजार बनाने से पहले उसके दिमाग में आया कि आज इसी हथोडे से लोहा पीटता हूँ जैसे ही उसने लोह पर हथोडे से चोट मारी वो सीधा ओजार बन गया दूसरी चोट में लोहे के बरतन बन गये रामगोपाल समझ गया कि यह सही में जादूई हथोडा है वो जो बनाने की सोच के साथ लोहे पर चोट मारता लोहा सीधा वही बन जाता जादूई हथोडे की वजह से के लोगों को भी बेच देता था धीरे धीरे उसके घर के हालात पहले से कुछ ठीक होने लगे एक दिन गाव का मुखिया उसके घर आया और बोला हम गाव वालों को शहर जाने में बहुत ज्यादा समय लगता है क्या तुम अपने हतोरे से गाव और शहर के बीच आने वाला ए बहुत खुश हुए और उसे खूब शाबाशी दी पहार तोड़ने के बाद घर लोटते समय लोहार के मन में हुआ कि इस जादूई हतोरे से मेरा काम जल्दी हो जाता है लेकिन कुछ ज्यादा फाइदा तो हो नहीं रहा है इसी सोच में डूबे हुए लोहार घर जाने की जगह दुखी होकर जंगल की तरफ चला गया उस जंगल में वही साधू बाबा लोहार को दोबारा दिखा लोहार ने उन्हें अपने मन की सारी बाते बता दी साधू ने कहा इसका उप्योग सिर्फ औजार और बरतन बनाने वह पहार तोड़ने तक सीमित नहीं है इससे बहुत धन कमाया आज रामगोपाल एक अमीर आदमी बन गया है अभी भी वो जब भी जरूरत महसूस होती है उस जादूई हतोड़े का इस्तिमाल कर लेता है कहानी से सीख चाहे कोई वस्तू हो या दिमाग इनका इस्तिमाल पूरी तरह से करना चाहिए साथ ही अपने पास मौझूद सामान कमोज